अगर आपको कब्ज है, आपको लेटरिन साफ़ नहीं आती है, आपने हर तरह का नुस्खा यूज कर लिया है, दवाइयों का, घरेलू नुस्खों का, तो मैं एक चीज़ आपको बता रहा हूँ, मेरे कहने से इस चीज़ को ज़रूर करना। शायद मेरी वीडियो को आप दोबारा ज़रूर देखोगे, मैं आपसे इतना वादा कर रहा हूँ। ये नुस्खा आपकी पेट कितनी सफाई कर देगा, यानी जो आप खा रहे हैं, जितनी मात्रा में आप खा रहे हैं, उतनी मात्रा में आपका जो मल है निकल नहीं पा रहा है। कुछ मल आपके पेट में, आंतों में जमा हो जाता है, चिपक जाता है, जो कि कई कई दिन तक पेट में ही सड़ता रहता है। इससे आपको गैस, आपका पेट भारी होना, आपके सिर में दर्द रहना, क्योंकि पेट से शरीर की कई बीमारियां उत्पन्न होती हैं। पेट को पूरी तरह से साफ करने वाला ये नुस्खा इतना चमत्कारी नुस्खा है दोस्तों, विश्वास करना, आपका कोई भी ज़्यादा पैसा नहीं लगेगा। मेरा इसमें कोई भी स्वार्थ नहीं है, मैं कर चुका हूँ इसलिए आपको बता रहा हूँ। देखिए, और अक्सर मैं हेल्थ के बारे में आपको मैं अच्छी अच्छी टिप्स देता रहता हूँ, डायबिटीज़ के ऊपर, यूरिक एसिड के ऊपर, बॉडी के हर पार्ट्स के ऊपर। तो मेरे पास कब्ज से रिलेटेड बहुत कमेंट आती हैं और मैं इस टॉपिक पर वीडियो काफ़ी दिन से सोच भी रहा था बनाने की। आप कोई भी ग्रिस्ट भोजन करते हैं, कोई भी आप ऑयली फूड ज़्यादा खा रहे हैं, तो आप कार्बोनेटेड ड्रिंक्स ज़्यादा पी रहे हैं, आप कोई भी चीज़ ऐसी खा रहे हैं जिससे कि अगली सुबह आप खुलकर, यानी दम लगाना पड़ता है आपको लेटरिन में बैठकर, पेट में जो मल है वो सूख गया है, हैं तो वो निकल नहीं पा रहा है, कई कई दिन हो गए हैं। और फिर आपका मतलब मन, देखिए जब पेट सफा है तो हर रोग दफा, पेट साफ नहीं है तो आपका मन नहीं लगता है। इसके लिए आपको एक उपाय है, अरंडी का तेल आपको लेकर आना है। अरंडी का तेल जिस तरीके से मैं बताऊं उसी तरीके से लेना है, अगर अपना इसमें कोई भी दिमाग नहीं लगाना है। आपका वजन कितना है, साठ किलो होगा, सत्तर किलो होगा, अस्सी किलो होगा, अपने वजन के पैरेलल, अपने अपने वजन के बराबर ही अरंडी का तेल लेना है। ये नहीं सत्तर किलो तो सत्तर किलो अरंडी का तेल नहीं लेना, ऐसे नहीं बता रहा हूँ। सत्तर किलो है तो सत्तर एम एल, साठ किलो है तो साठ एम एल, एम एल में लेना है, किलो में नहीं लेना। इसलिए अस्सी किलो है तो अस्सी एम एल इतना लेके आना है। क्वांटिटी कम नहीं करना है, ध्यान रखिए कि आपका अस्सी किलो है तो आप चालीस एम एल ले आए, फ़ायदा नहीं होगा। चाहे अस्सी किलो है तो अस्सी एम एल ही लेके आना है। अब करना क्या है, आपको गर्म पानी करना है, एक गिलास, एक गिलास गर्म पानी करना है और उस गर्म पानी में अपने वेट के जितना बराबर का जो अरंडी का तेल है, कैस्टर ऑयल है, इसको उस गिलास गर्म पानी में डाल देना है, अच्छे से मिलाना है। और ये नुस्खा दोस्तों ध्यान रखें, छुट्टी वाले दिन करें, जिस दिन आपकी छुट्टी है। ऐसा नहीं कि आप अपने वर्किंग डे में इस नुस्खे को कर लें, बहुत भारी पड़ेगा। छुट्टी वाले दिन इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि छुट्टी वाले दिन करेंगे तो आपको जो पेट है वो आपको एक मान के चलिए कि लूज मोशन हो जाएगा इस नुस्खों को करने के बाद। लूज मोशन का मतलब यही होता है कि आपका पेट पूरी तरह से साफ़ होगा, ठीक है। अब जैसे आपने पानी पी लिया, आपने अपने वेट के बराबर उतना अरंडी यानी कैस्टर ऑयल पानी में डाल के पी लिया। अब हर पंद्रह से बीस मिनट में, हर पंद्रह से बीस मिनट में गर्म पानी पीते रहना है। गर्म पानी को इकट्ठा अपने पास वो होगा, बोतल होगा जिसमें गर्म पानी रहता है, उस बोतल को भर लीजिएगा अच्छे से। और हर पंद्रह से बीस मिनट में आपको खाली पानी पीना है, गर्म पानी। कैस्टर ऑयल तो आपको एक बार ही लेना है, लेकिन हर पंद्रह मिनट में आपको गर्म पानी पीना है ऊपर से। अब देखिए आधा घंटा में या पौन घंटा या एक घंटे के अंदर आपके पेट में गुड़-गुड़ होने लगेगी, ठीक है। और आप लेटरिन की तरफ भागोगे, आप लेटरिन कर आओगे, फ्रेश हो आओगे, फिर थोड़ी देर बाद फिर आप गर्म पानी पियोगे, फिर आपके पेट में क्या होगा कि मल जो जगह जगह चिपका हुआ है आपकी आंतों में, समझ रहे हैं, आपकी आंतों में ये जो नली होती है आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, इसमें मल फंसा हुआ होता है। तो जितना आप गर्म पानी पीते रहेंगे, गर्म पानी से धक्का लगता रहेगा, जो मल है पूरी तरह से साफ़ होता रहेगा। तो इसलिए आप एक बार लेटरिन जा सकते हैं, दो बार भी जा सकते हैं, तीन बार भी जा सकते हैं। पूरी तरह मल साफ़ होने के लिए आप दस बार भी जा सकते हैं, ध्यान रखिए दस बार भी आपको लेटरिन लगने लगेगी। जब पूरी तरह से आपको लगे कि पेट साफ़ हो गया है, यानी आपको लग रहा है कि अब जो ऊपर से मैं पानी पी रहा हूँ और ये पानी ही डायरेक्ट मेरा निकल रहा है, कोई कलर नहीं है पानी में, क्योंकि आपको एक बार तो लेटरिन ऐसा आएगा बिल्कुल पतला, जैसे दस्त होते हैं उस टाइप का, और जैसा आप पानी पियेंगे तुरंत ही पानी निकल जाएगा। तो इसका मतलब ये होगा कि आपका पेट पूरी तरह से साफ़ हो गया है। फिर गर्म पानी पीना बंद कर दीजिए। तो पूरा दिन का ये शेड्यूल रखना है, गर्म पानी पीते रहना है जब तक आपको लगे कि आपका पेट पूरी तरह से साफ़ नहीं हुआ है, ठीक है। और इस दिन इस दिन आपको भूल कर भी कोई हैवी फूड नहीं खाना है। अपने पेट को जितना हो सके रेस्ट देना है और हल्का खिचड़ी हुआ ऐसा खाना है, फ्रूट्स खाने हैं, जूस पीना है, लिक्विड पीना है, ध्यान रखिए। कोई भी रोटी, सब्जी या फास्ट फूड, ऑयली फूड, दूध तक नहीं लेना है, ध्यान रखिए। इस दिन कोई भी हैवी फूड नहीं खाना है, ठीक है। एक दिन का ये नुस्खा आपको आपके जीवन को बदल देगा, ध्यान रखिए। फिर आप महीने दो महीने बाद इस नुस्खे को दोबारा कर सकते हैं। अब आप ऐसा नहीं कि हर सातवें दिन करें, केवल महीने या दो महीने में एक बार ही ये नुस्खा करना है। आपको मैं हमेशा याद आऊँगा, ध्यान रखिए इस नुस्खे को करने के बाद। धन्यवाद।